वेलकम बच्चों, हम सॉल्व करेंगे अभ्यास 3b। इसके पहले के सारे चैप्टर्स जो हैं हमारे उनको हमने पढ़ लिया है बच्चों। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो पहले आप वो वीडियो देख लें, उसके बाद आप इस एक्सरसाइज को मेरे साथ में सॉल्व करेंगे। चलिए, पहला प्रश्न है, निम्नांकित प्रश्नों 1 और 2 में केंद्रीय खाने की संख्या उसके चारों ओर के पटलों पर अंकित संख्याओं से किसी प्रकार संबंधित है। प्रश्न चिन्ह वाली संख्या ज्ञात कीजिए। तो मतलब ये कह रहा है कि जो ये आपकी चारों हैं ये बीच वाले से संबंधित हैं, ये जो चारों हैं ये बीच वाले से संबंधित हैं, ये जो चारों हैं ये भी बीच वाले से संबंधित हैं। तो इसमें से हमें देखिए ये दो के हिसाब से हमें पैटर्न को पता करना है और इस जो हमारा यहाँ पे क्वेश्चन मार्क है इसको हमें पता करना है कि यहाँ पर क्या भरा जाएगा। देखिए बच्चों, यहाँ पर हमें इन दोनों को जोड़ना है और इन दोनों को जोड़ना है। तो चलिए पहले हम जोड़ लेते हैं। जब हम 15 में 4 जोड़ेंगे आएगा 19, ऋण 7 में ऋण 3 जोड़ेंगे तो आएगा हमारा बच्चों ऋण 10। अब इन दोनों को जब हम आपस में जोड़ेंगे तो आ जाएगा हमारा 9। इसी तरह से हम यहाँ जोड़ेंगे 21 में ऋण 13 को हम जोड़ेंगे तो हमारा आ जाएगा 8, घट जाएगा। इसी तरह 11 में से ऋण 9 घटाएंगे तो आ जाएगा 2, इन दोनों को जोड़ देंगे तो आ जाएगा 10। अब हम यहाँ पे करेंगे 17 और 14 को जोड़ेंगे तो आएगा 31 और माइनस अट्ठारह और माइनस पंद्रह को जोड़ेंगे तो हमारा आ जाएगा माइनस तैंतीस। जब हम इन दोनों को जोड़ेंगे बच्चों तो यहाँ पे हमारा आ जाएगा माइनस टू, क्या आ जाएगा माइनस टू, टू आया और साइन कौन सा लगेगा जो बड़ा है तो माइनस टू। तो यहाँ पे हमारा राइट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन 1 माइनस टू। दूसरा वाला क्वेश्चन हम देखते हैं इसी तरह से सेम, तो हम 15 और 11 को जोड़ेंगे तो आ जाएगा बच्चों 26, 19 में से 3 घटाएंगे तो आ जाएगा 16। अब यहाँ पे जोड़ना नहीं है बच्चों, घटाना है, तो 26 में से 16 घटाएंगे तो आ जाएगा 10। यहाँ पे हम जोड़ेंगे 10 और 7 17, 5 और 4 9, 17 में से 9 को घटाएंगे तो आ जाएगा 8, 12 6 हमारा हो जाएगा बच्चों 18 और 8 5 13, 18 में से हम 13 को घटाएंगे तो देखिए हमारा क्या आएगा 5, यहाँ पे क्या आएगा 5। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन 2 5। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। कह रहा है अपनी अभ्यास पुस्तिका में खाली जगह भरिए। दो पूर्णांकों का योगफल सदैव क्या होता है बच्चों, सदैव एक पूर्णांक होता है। तो यहाँ पे हम भर लेंगे पूर्णांक, क्या होता है पूर्णांक होता है, तो यहाँ पे आप भर लीजिए पूर्णांक। फिर कह रहा है दो धन पूर्णांकों का योगफल सदैव क्या होता है बच्चों, अब यहाँ पे जगह नहीं है तो इसको हम यहाँ भर दे रहे हैं धन पूर्णांक। ये हमने देखा था प्लस थ्री और प्लस फोर को हम जोड़ेंगे तो क्या आएगा प्लस सेवन। दो ऋण पूर्णांकों का योगफल सदैव क्या होगा बच्चों, ऋण पूर्णांक होगा। क्या होगा ऋण पूर्णांक।
तो यहाँ पे हम भर लेंगे ऋण पूर्णांक। चलिए नेक्स्ट कह रहा है कि किसी पूर्णांक तथा इसके योगात्मक प्रतिलोम का योगफल शून्य होता है। आपको क्या करना है, इसमें सत्य और असत्य बताना है बच्चों। तो किसी पूर्णांक तथा इसके योगात्मक प्रतिलोम का योगफल शून्य होता है, ये कथन बिल्कुल सत्य है। कैसे? प्लस सेवन और प्लस माइनस माइनस सेवन करेंगे तो क्या आएगा, जीरो। तो ये कथन हमारा क्या हो जाएगा बच्चों, सत्य हो जाएगा। नेक्स्ट कह रहा है शून्य ऋण पूर्णांक है, तो ये असत्य है। मैंने आपको पहले ही बताया था कि शून्य ना तो धन पूर्णांक है ना ही ऋण पूर्णांक। नेक्स्ट हमसे कह रहा है दो ऋण पूर्णांकों का योगफल धन पूर्णांक होता है, ये भी असत्य बच्चों। अभी हमने ऊपर देखा कि ऋण पूर्णांकों का योगफल हमेशा ऋण पूर्णांक होगा। चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि किसी पूर्णांक और शून्य का योगफल उस पूर्णांक के बराबर होता है, तो बिल्कुल सत्य है बच्चों। ये कैसे है, मान लीजिए देखिए हमने लिया प्लस सेवन प्लस जीरो, तो आंसर क्या आएगा, प्लस सेवन ही तो आएगा, तो इसलिए ये हमारा कथन जो है वो बिल्कुल सत्य है। नेक्स्ट, एक ऋण और एक धन पूर्णांक का योगफल सदैव धन पूर्णांक होता है, ये असत्य है बच्चों, कुछ भी हो सकता है, जो बड़ा होगा, मैंने बताया था ना जब अगर आपके साइन जो है वो अलग अलग हैं तो आप घटा देंगे और साइन उसी का लगेगा जो बड़ा होगा, तो अब बड़ा तो ऋण पूर्णांक भी हो सकता है और धन पूर्णांक भी हो सकता है। चलिए कह रहा है संख्या रेखा पर ऋण 18 और प्लस 18 शून्य से समान दूरी पे, बिल्कुल सत्य है बच्चों। अगर हम दूरी देखेंगे तो दोनों बस एक बाएं तरफ है और एक दाएं तरफ, लेकिन दूरी तो दोनों की सेम है। दो धन पूर्णांकों का योगफल सदैव धन पूर्णांक होता है, तो बिल्कुल सत्य है बच्चों, ऑप्शन ज जो है ये हमारा सत्य है। तो यहाँ पर बच्चों हमारा एक्सरसाइज 3B समाप्त होता है। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक और एक्सरसाइज के साथ। तब तक के लिए पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। बाय बाय बच्चों।